फिल्म इंडस्ट्री से आई बेहद चौंका देने वाली खबर। 36 साल का एक एक्टर अपने फ्लैट में मृत मिला और उसकी बॉडी ऐसी कंडीशन में थी, देखकर कहा जा सकता है कि उसकी डेथ हुए काफ़ी दिन हो गए हैं। सबसे बड़ी बात, ये एक्टर्स जिन्हें इतने लोग जानते हैं, कहने को तो इनकी इतनी बड़ी दुनिया होती है, लेकिन इनकी पर्सनल लाइफ में ये बहुत अकेले होते हैं, ये इंसिडेंट शो करता है। मिर्ज़ापुर में ललित का किरदार इन्होंने किया था और उस किरदार की भी काफ़ी तारीफ हुई थी, क्योंकि ललित के किरदार का भी काफ़ी अच्छा रोल रहा इस सीरीज़ में। मैं बात कर रही हूँ एक्टर ब्रह्म स्वरूप मिश्रा की, जिन्हें हम मिर्ज़ापुर में ललित का किरदार करते नजर आ चुके हैं। ब्रह्म स्वरूप के बारे में ये हार्ट ब्रेकिंग खबर खुद शेयर की दिव्येंदु शर्मा ने। अपने सोशल मीडिया हैंडल से उन्होंने फोटो शेयर करते हुए कहा कि ललित का किरदार करने वाले ब्रह्म अब इस दुनिया में नहीं रहे। आपको बता दें कि वर्सोवा पुलिस स्टेशन में आज एक कॉल गया उस सोसाइटी से जिस सोसाइटी में ब्रह्म स्वरूप रहते थे। वर्सोवा के इनलाक्स नगर में वो रहते थे और जिस बिल्डिंग में वो रहते थे वहाँ के लोगों ने पुलिस को शिकायत की कि ये जो फ्लैट है इसमें से बहुत गंदी बदबू आ रही है, जिसके बाद पुलिस वहाँ पर पहुँची, नॉक किया तो डोर अंदर से लॉक था, किसी ने गेट नहीं खोला। उसके बाद एक डुप्लीकेट की मंगवाई गई उस फ्लैट की और फ्लैट को जब खोल के देखा और अंदर पहुँची पुलिस तो बाथरूम के अंदर ब्रह्म स्वरूप फ्लोर पर गिरे हुए मिले। उनकी बॉडी डिकम्पोज हो चुकी थी, काफ़ी समय उनकी डेथ को हो गया था। पुलिस ने एक्शन लेते हुए ब्रह्मस्वरूप की बॉडी को कूपर हॉस्पिटल पहुंचवाया, लेकिन वहां पर पहुंचवाते ही डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। कहा जा रहा है कि उन्हें हार्ट अटैक आया था। अब सबसे बड़ी बात, 36 साल के ये एक्टर है, ये कोई उम्र होती है हार्ट अटैक आने की। इन दिनों बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक्टर्स को हार्ट अटैक कुछ ज़्यादा ही आ रहा है। क्या इस इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा टेंशन है? जितनी फेम और जितना बड़ा इस इंडस्ट्री में आपको दिखाया जाता है उतना काम और उतना पैसा इस इंडस्ट्री में नहीं है। क्या ये जो स्थितियाँ हैं एक्टर्स को हार्ट अटैक आना, ये साफ बताती है कि इस इंडस्ट्री में मेहनत बहुत करनी है, फिटनेस एनी टाइम रखना है, काम छोटा हो या बड़ा हो आपको हमेशा तैयार रहना है और पैसों के लिए नहीं, आपको एज एन आर्टिस्ट अपना काम दिखाने के लिए काम करना है। वेल, ब्रह्म स्वरूप के जाने से नो डाउट हमारी इंडस्ट्री का एक बेहतरीन एक्टर चला गया और एक्टर्स की लाइफ के बारे में भी बहुत कुछ कह गया कि बाहर जितनी इनकी पॉपुलैरिटी होती है, पर्सनल लाइफ में ये उतने ही अकेले होते हैं। ब्रह्म स्वरूप पिछले चार सालों से उसी सोसाइटी में रह रहे थे। बेसिकली वो मध्य प्रदेश से है और एज एन एक्टर उन्होंने इंडस्ट्री की कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया है। केसरी और दंगल जैसी फिल्मों में भी वो छोटे-मोटे रोल्स कर चुके हैं।